प्रमुख मोहन भागवत द्वारा सेना पर कीगे टिपने के विरोध में अंबाला में कॉंग्रेसी ने रोश प्रगट किया और भागवत का पुतला फूंकर अपनी नराजगे प्रगट की। प्रगवत देश से अपने इस ओचे अच्छे ब्यान के लिए माफी मांगे। यूद कॉंग्रेस के परदेश सचिफ अतुल महाजन की अगवाई में कॉंग्रेसी अंबाला केंट के कॉंग्रेस भवन में इकठा हुए जहां कॉंग्रेसी ने देश के शहीद सैनिकों को श्रधांजली अर्पित करने के बाद संग प्रमुख मोहन भागवत का पुतला आग कश्मीर में 56 इंच के सेने वाले ब्यान देने वाले भाजपई को मिली जूली सरकार है रोसीमा पर सैनिकों पर हमले हो रहे हैं और ऐसे में जम्मु कश्मीर की सरकार सेना पर पर thर बर्साने वालों के केस वापिस ले रही है सीनियर कॉंग्रेस नेता रतनलाल टांक ने कहा कि आर एसस चीफ ने सेना और आर एसस का जो तुलनात्मक अध्यन लोगों के सामने पेश किया है वह शर्मसार करने वाला है जिस पर उन्हें पूरे देश से माफी मांगनी चाहिए वह सीनियर कॉंग्रेसी रतनलाल टांक ने कहा कि मोहन भागवात ने सैनिकों का मनोबल गिराने का काम किया है जिसके लिए देश उन्हें कभी माफ नहीं करने वाला वह एक बार सीमा पर जाकर देखें कि सैनिक किन हालातों में रहकर भारत माता की रक्षा कर रहे हैं उनकी गलत फैमी दूर हो जाएगी भागवत का विवादों से पुराना नाता है और वह सुर्ख्यों में बने रहने के लिए उड़ पटांक ब्यान देते रहते हैं परन्तु अब उन्होंने देश की सेना पर टिपनी करके अपनी मान सिकता दर्शादी है कॉंग्रेस पार्टी इसकी घोर निंदा करती है यह अपनी तुलना उनके साथ करते है